बॉलिवुड अभिनेता सुशान सिंग राजपूत की आत्महत्या के बाद बॉलिवुड में नेपोटीजम के मुद्दे पर बहस तेज हो गई है। करन जोहर पर जहां नेपोटीजम को बढ़ावा देने का इलजाम लगाया जा रहा है तो वहीं सल्मान खान के लिए कहा जा रहा है कि उन्होंने सूरज पंचोली का साथ देने के लिए सुशान्त के पास आ रहीं फिल्मों को जान भूच कर जीना उन्हें इंडस्ट्री में ब बॉलिवुड की गुटबाजी का शिकार हुए और अंत में परेशान होकर उन्होंने खुद कुशी कर ली फैंस का ये आक्रोश तब और बढ़ गया जब सोशल मीडिया पर सल्मान का एक वीरियो वाइरल हुआ जिसमें वह सुशान्त के बारे में पूछे जाने पर किया है गुसाए प्रदर्शनकारियों का कहना है कि वह सल्मान से जुड़े किसी भी कारे को बिहार में किये जाने की अनुमतीन नहीं देंगे प्रदेश में बिंग हुमन के कपड़े नहीं बिकने दिये जाएंगे और ना ही उनकी फिल्में यहां रिलीज की जाएंगी फैंस लगातार मांग कर रहे हैं कि इस मामले की CBI जाच होनी चाहिए। इसी बीच पटना में तो सलमान खान और करण जोहर को लेकर जबरदस्त विरोध प्रदर्शन किये जा रहे हैं। कहीं सलमान खान और करण जोहर के पुतले फूके गए तो कहीं गुस्साई फैंस तोड फोडी पर भी उतर आए। पटना में सलमान खान के क्लोधिंग स्टोर बिंग हूमन पर प्रदर्शन कारियों ने जबरदस तोड फोड की। लोगों का गुस्सा तब तक शांत नहीं हुआ जब तक स्टोर पर से सलमान के पोस्टरस हटा नहीं दिये गए और मैनेजर ने स् से भरा वीडियो भी तयार किया गया है। गालियों से भरे इस भोजपूरी गाने में करन जोहर और सलमान खान के लिए बेहत अभधर भाशा का प्रयोग किया गया है। इतना ही नहीं सलमान खान पर दोहरी कानूनी मुसीबत भी आ पड़ी है। बिहार के मुझफर नगर मे और मध्यपरदेश के थाना बिलाल गंच में सलमान खान और कुछ अन्य बॉलिवुड सितारों के खिलाफ मामला दर्ज करवाया गया है। सलमान खान एकता कपूर आदित्य चोप रौरसंज लीला भंसाली समेत आठ लोगों पर आरोप है कि उन्होंने सुशान सिंग राज 24.